Standard_Scores, प्रामाणिक प्राप्तांक, इनका अर्थ समझते हैं। We will understand its meaning. जब हम किसी व्यक्ति या समूह पर कोई परीक्षण टेस्ट करते हैं तो जो अंक प्राप्त होते हैं वे मूल प्राप्तांक यानी कि रॉ स्कोर होते हैं। रॉ स्कोर्स का स्वयं में कोई अर्थ नहीं होता है, इनकी व्याख्या तुलना भी नहीं की जा सकती है। इसलिए किसी कंपेरेबल, तुलनीय और स्टैंडर्ड यूनिट यानी कि प्रामाणिक इकाई की आवश्यकता की पूर्ति हेतु Standard_Scores यानी कि प्रामाणिक प्राप्तांक का प्रयोग चलन में आया। Standard_Scores बहुत ही उपयोगी स्टैटिस्टिक्स हैं क्योंकि पहला, ये सामान्य वितरण के अंदर आने वाले स्कोर की संभावना यानी कि प्रोबेबिलिटी को कैलकुलेट करता है, और दूसरा, अलग-अलग सामान्य वितरण से आने वाले स्कोर्स को कंपेयर करता है। अब Types_of_Standard_Scores, प्रामाणिक प्राप्तांक के प्रकार। जो following are the types of standard scores, प्रामाणिक प्राप्तांक के प्रकार इस प्रकार हैं। पहला जेड स्कोर, जेड प्राप्तांक, टी स्कोर्स, टी प्राप्तांक, स्टेनाइन स्कोर्स, स्टेनाइन प्राप्तांक, स्टेन प्राप्तांक और सी स्कोर्स, सी प्राप्तांक। अब हम जेड स्कोर्स की बात करते हैं। जेड स्कोर्स यानी कि जेड प्राप्तांक। जब हम किसी पॉपुलेशन, जनसंख्या के रॉ डाटा यानी कि मूल प्राप्तांकों या जब हम सैंपल साइज 30 से अधिक हो तो स्टैंडर्ड स्कोर प्रामाणिक प्राप्तांक में कन्वर्ट करते हैं, वह जेड स्कोर होता है। जेड स्कोर का फॉर्मूला है Z is equal to X minus M upon sigma. Raw score मूल प्राप्तांक जिसे जेड स्कोर में कन्वर्ट करना है। एक्स है पॉपुलेशन जो हमने ली है, एम है mean of population, sigma standard deviation of population. X को हम कहते हैं रॉ स्कोर यानी कि मूल प्राप्तांक, एम है पॉपुलेशन मीन, मूल प्राप्तांकों का मानक, और सिग्मा है स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ पॉपुलेशन।